हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सभी? फ्रेंड्स, आप सभी लोग का यहाँ पे आज से CDPO का प्रैक्टिस सेट डेली बेस पे चलेगा। बहुत लोगों का कमेंट आ रहा था कि सर CDPO का भी प्रैक्टिस सेट शुरू कर दीजिए, तो आज से आप सभी लोग का मिनी प्रैक्टिस सेट यानी 50 क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा Edu teria का जो ये आपका टेस्ट सीरीज है, ठीक है। इसमें आपको बताना है कि आप कितना स्कोर कर पा रहे हैं। तो अभी तक डेली बेस पे आज से शुरू हो जाएगा। वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, ताकि और भी लोग इस वीडियो के माध्यम से अपना प्रैक्टिस और बेहतर कर पाएंगे, ठीक है। डेली चलेगा आपका, आपको परेशान नहीं होना है। डेली 50 क्वेश्चन आपका यहाँ पे चला जाएगा। लाइक्स जरूर कीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन देता है, क्योंकि डेली बेस पे वीडियो प्रोवाइड कराने के लिए आपका एक लाइक बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो चलिए सेट को शुरू कर लेते हैं। CDPO का आज का प्रैक्टिस सेट नंबर पहला है, पार्ट नंबर 1। चलिए देखते हैं। पहला प्रश्न है कि हाल ही में मॉरिशस के समुद्री क्षेत्र में तेल रिसाव के कारण मॉरिशस सरकार ने पर्यावरणीय आपातकाल घोषित किया था, ठीक है। पर्यावरणीय आपातकाल घोषित किया था। तेल ले जा रहा जो जहाज था वो किस देश का था? तो इस प्रश्न का उत्तर देखा जाए तो आपका यहाँ पे डी उत्तर हो जाएगा, जापान का था। एक जहाज यानी एक जापानी जहाज अगस्त 2020 में 400 टन कच्चा तेल लेकर ब्राजील से सिंगापुर जा रहा था। मॉरिशस के तट पर तेल रिसाव होने के कारण मॉरिशस सरकार ने पर्यावरणीय आपातकाल की घोषणा कर दी थी। अगला क्वेश्चन है कि वर्तमान में भारत में कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं? सभी को पता है, इनमें से आपका कोई नहीं और एक से अधिक हो जाएगा। राज्यों का एक संघ भारत का एक प्रभुसत्ता संपन्न धर्मनिरपेक्ष उसके बाद लोकतांत्रिक गणराज्य है। आगे देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है कि सियासत में सदा सदस्यता पुस्तक निम्न में से किस किनके द्वारा लिखी गई है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, विजय कुमार चौधरी आपका राइट आंसर हो जाएगा। विजय कुमार चौधरी आपका उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि सैयद अकबरुद्दीन के बाद संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि के पद पर किनका चयन हुआ है? तो ये जो चयन हुआ है टी एस त्रिमूर्ति हो जाएगा। आंसर आपका चौथा का देखा जाए तो ए उत्तर हो जाएगा। वह सैयद अकबरुद्दीन का स्थान लेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में विज्ञान के क्षेत्र का 2020 का विश्व प्रसिद्ध I double E Simon Roma medal पुरस्कार भारत के किन वैज्ञानिकों को प्रदान किया गया है? तो ये जो प्रदान किया गया है आपका उत्तर हो जाएगा पांचवे का option D, doctor K Sivan एवं डॉक्टर बी एन सुरेश आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, कहता है प्रधानमंत्री ने सितंबर 2020 में किस राज्य के सभी गांवों को ऑप्टिकल फाइबर इंटरनेट सेवा के माध्यम से जोड़ने के लिए घर तक फाइबर परियोजना की शुरुआत की है? तो राइट आंसर देखा जाए तो आपका बिहार उत्तर हो जाएगा, डी उत्तर हो जाएगा। ठीक है, घर तक फाइबर परियोजना की शुरुआत की है किसने? तो आप, आप सभी लोग याद रखिएगा बिहार राज्य ने। अगला क्वेश्चन है कि वर्ष 2021 में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कोप 26 किस शहर में आयोजित किया जाएगा? ये कौन से शहर में आयोजित किया जाएगा? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी ग्लासगो हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे सी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, याद रखिएगा 1 से 12 नवंबर के बीच में ये आपका संपन्न हुआ है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 8, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सितंबर 2020 में जम्मू कश्मीर की कितनी भाषाओं को केंद्र शासित प्रदेश की आधिकारिक भाषा के रूप में मंजूरी प्रदान की है? तो ये जो मंजूरी प्रदान की है इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी पाँच। पांच प्रकार का यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। पांचों का नाम याद रखिएगा, उर्दू, अंग्रेजी, हिंदी, कश्मीरी एवं डोंगरी हो जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं। आगे का क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत के पूर्व राष्ट्रपति श्री प्रणब मुखर्जी की कोरोना वायरस से मृत्यु हो गई, वह भारत के राष्ट्रपति कौन थे? तो देखा जाए तो वो भारत के कौन से वे राष्ट्रपति थे? तो आंसर आपका बी हो जाएगा, तेरहवें। तेरहवें आपका राइट आंसर हो जाएगा। नाइन का देखा जाए तो आपका बी उत्तर हो जाएगा। हाल ही में किस देश के साथ भारत ने बौद्धिक संपदा के क्षेत्र में सहयोग के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, डेनमार्क। डेनमार्क आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने किस वर्ष तक अंतरिक्ष में खुद का स्पेस स्टेशन बनाने का निर्णय किया है? तो ये जो निर्णय किया है आपका 2030 तक। याद रखिएगा अंतरिक्ष में खुद का स्पेस स्टेशन बनाने का लक्ष्य रखा है 2030 तक। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 12 कहता है कि हाल ही में सितंबर 2019 में गुट निरपेक्ष देशों का शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो ये जो आयोजित किया गया था बाकू में। आंसर आपका यहाँ पे डी उत्तर हो जाएगा। नई शिक्षा नीति पर हाल ही में सरकार की रिपोर्ट सौंपी गई, इस कमेटी के अध्यक्ष कौन हैं? तो इस कमेटी के अध्यक्ष देखा जाए तो के कस्तूरी रंजन हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे डी उत्तर हो जाएगा, के कस्तूरी रंगन। ठीक है, आप सभी लोग याद रखिएगा 1996 में तैयार हुई थी और उन्नीस सौ बानवे में इसमें संशोधन हुआ था। अगला है कि सूक्ष्म लघु, लघु एवं मध्यम उपक्रमों में आर्थिक एवं वित्तीय स्थिरता हेतु दीर्घकालीन उपाय सुझाने के लिए किसकी अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया है? तो ये जो गठन किया गया है यू के सिन्हा समिति के द्वारा। आंसर देखा जाए तो आपका यहाँ पे 14 का ऑप्शन बी उत्तर हो जाएगा।
बत्तीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल 2021 में जापान के टोक्यो में आयोजित किया जाएगा। इस ओलंपिक खेल का जो शुभंकर है वो क्या होगा? चलिए बताइए। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी मिराई तोबा हो जाएगा। आंसर आपका पंद्रह का देखा जाए तो सी उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, वर्तमान में नाटो के कुल कितने सदस्य देश हैं? बताइएगा। तो देखा जाए तो कुल टोटल आपका तीस सदस्य है। आंसर आपका क्या हो जाएगा? बी उत्तर हो जाएगा। नाटो यानी 2019 में नाटो का शिखर सम्मेलन वाटफोर्ड यानी यूके में हुआ था। निम्न में से बिहार के किस वस्तु को जीआई टैग प्रदान नहीं किया गया है? चलिए बताइएगा। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ई, इनमें से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। देखिए अब तक बिहार के निम्न वस्तुओं को जीआई टैग प्रदान किया गया है, जैसा कि मुजफ्फरपुर की शाही लीची, उसके बाद भागलपुर का करतनी चावल, उसके बाद तसर सिल्क जरदालू आम, उसके बाद नवादा का मगही पान, उसके बाद सिक्की कला, जुसनी, मधुबनी, ये सब आपका यहाँ पे दिया गया है। लेट अर्थ ड्रीम पुस्तक के लेखक कौन है? चलिए बताइएगा। इसका राइट आंसर आपका देखा जाए तो 18 का क्या होगा? तो पोप फ्रांसिस हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे बी उत्तर हो जाएगा 18 नंबर का। ठीक है, चलिए आगे देख लेते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहता है। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस भारत भारतवंशी को अमेरिका में डेमोक्रेट्स पार्टी की तरफ से उपराष्ट्रपति का उम्मीदवार बनाया गया है? तो ये जो बनाया गया है आपका कमला हैरिस हो जाएगा। आंसर आपका सी उत्तर हो जाएगा। कमला हैरिस को उपराष्ट्रपति का उम्मीदवार घोषित किया गया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20 कहता है कि हाल ही में पटना हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के पद पर चयनित होने वाले संजय करोल इससे पूर्व किस हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में कार्यरत रहे थे? तो इसका उत्तर क्या होगा? इसका उत्तर हो जाएगा option C Tripura high court आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस राज्य द्वारा नगरोत्थान योजना शुरू की गई है? कौन से राज्य के द्वारा? तो राज्य का नाम याद रखिएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा कर्नाटक। कर्नाटक आपका राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा दिवस दक्षिण दक्षिण सहयोग के लिए अंतरिक्ष दिवस के रूप में मनाया जाता है? क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 12 सितंबर। 12 सितंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा सभी लोगों का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आईसीसी एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप 2023 का आयोजन किस देश में होगा? बताइएगा। तो ये कौन से देश में होगा? तो आंसर आपका सी हो जाएगा भारत। भारत आपका राइट आंसर हो जाएगा सभी लोगों का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर 24 कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश शंघाई सहयोग संगठन एस सी ओ का सदस्य नहीं है?
तो राइट आंसर देखा जाए तो आपका 24 का उत्तर आपका ई हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। देखिए संघ शंघाई सहयोग संगठन जो है इसके सदस्य देश देखिए रूस, चीन, तजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, कजाकिस्तान और उसके बाद किर्गिस्तान, भारत और पाकिस्तान हो जाएगा। अगला है कि हाल ही में अरब क्षेत्र के किन दो देशों के बीच ऐतिहासिक शांति समझौते पर हस्ताक्षर किया गया है? तो ये जो हस्ताक्षर किया गया है आंसर आपका हो जाएगा इजराइल एवं संयुक्त अरब अमीरात आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा सभी लोगों का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आईएमएफ की रिपोर्ट के अनुसार निम्न में से कौन सा देश 2020 में दुनिया का सबसे तेजी से वृद्धि करने वाला देश बन जाएगा? कौन सा है? तो उसका नाम है आपका गयाना। गयाना राइट आंसर आप सभी लोग का हो जाएगा। सूचना प्रौद्योगिकी क्षेत्र की किस कंपनी ने पचहत्तर हजार करोड़ रुपए की इंडिया डिजिटलाइजेशन फंड की घोषणा की है? चलिए बताइए। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए गूगल ने। गूगल आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा सभी लोगों का। 10 बिलियन डॉलर यानी 75 करोड़ रुपए देखा जाए डॉलर में तो 10 बिलियन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि वर्तमान में सौरमंडल के किस ग्रह के सर्वाधिक उपग्रह हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी शनि। हाल ही में शनि ग्रह के 20 उपग्रह की खोज की गई है। इसके बाद शनि ग्रह के कुल बयासी उपग्रह हो गए हैं जो सौरमंडल में सर्वाधिक है, बयासी हो गए हैं अब। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में कोरोना महामारी के दौर में विदेशों में फंसे भारतीय नागरिकों को घर वापस लाने हेतु सरकार द्वारा कौन सा मिशन प्रारंभ किया गया था? तो उसका नाम क्या है? तो वंदे भारत मिशन हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे डी उत्तर हो जाएगा सभी लोगों का। अगला क्वेश्चन, वर्तमान में बिहार में राष्ट्रीय उच्च पथ की कुल लंबाई कितनी है? कुल टोटल लंबाई देखा जाए तो 18-19 के आधार पर तो आपका यहाँ पे 4917 किलोमीटर हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे ए उत्तर हो जाएगा। ठीक है, इसको अच्छे से याद रखिएगा। अगला देख लेते हैं। अगला है कि पुष्प के विभिन्न भागों में निम्नलिखित में से कौन सा सम्मिलित है? ठीक है, इसमें कूट के हिसाब से आपको बताना है। तो चलिए बताइए। तो इसका आंसर आपका एक दो तीन चार हो जाएगा। बाह्यदल, उसके बाद पंखुड़ी, पुंकेसर, उसके बाद आपका तीसरा हो गया, फिर आपका स्त्री केसर हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर बत्तीस, जल विद्युत का उत्पादन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? कौन से सिद्धांत पर कार्य करता है? तो देखा जाए तो एक और दो दोनों हो जाएगा, यानी आंसर आपका सी हो जाएगा। देखा जाए तो गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा हो जाएगा, उसके बाद ऊर्जा संरक्षण सिद्धांत हो जाएगा। तो इस प्रकार से आंसर आपका यहाँ पे सी उत्तर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे तैंतीस कहता है कि नीचे दी गई सूची में मिलान करें और दो सूचीबद्ध करें और सही उत्तर करके बताएं। ठीक है, तो इसको मिलान करके बताना है। तो चलिए देख लेते हैं इसको किस तरीके से मिलान होगा। अच्छे से आ, मिलान करना है सभी को। तो इसका उत्तर देखिए तैंतीस का बी हो जाएगा। तो सबसे पहले ऑडियो मीटर ये आपका चला जाएगा ध्वनि की तीव्रता। फोटोमीटर देखा जाए तो ये आपका चला जाएगा प्रकाश की तीव्रता। उसके बाद प्यूनोमीटर देखा जाए तो ये आपका चला जाएगा चौथे में, और पायरी पायरिहिलियोनोमीटर आपका चला जाएगा ऑप्शन ए यानी सौर विकिरण में। ठीक है, आगे अगला है कि गिरने के दौरान बारिश की बूंदें कैसे गिरती हैं। चलिए बताइए क्या होगा इसका उत्तर। गिरने के दौरान बारिश की जो बूंदें हैं वो कैसे गिरती हैं, तो इस प्रकार से इसका उत्तर एक समान त्वरण के साथ ही गिरती हैं। आंसर आपका यहाँ पे डी उत्तर हो जाएगा सभी लोगों का। ठीक है, चौंतीस का आंसर डी हो जाएगा। संवेग की इकाई क्या है? संवेग की इकाई देखा जाए तो आपका उत्तर सी हो जाएगा, किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड हो जाएगा। द्रव के ऊपरी तल पर द्रव्य का दाब कितना होता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। ठीक है, देखिए द्रव्य के ऊपरी तल पर द्रव्य का जो दाब होता है वो शून्य होता है, जीरो होता है। नेक्स्ट है, किसी भी यौगिक का ऑक्सीकरण संख्या क्या होता है? तो जो इसकी संख्या होती है आंसर आपका सैंतीस का देखा जाए तो डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? शून्य हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ठीक, किसी भी यौगिक के उपस्थित परमाणुओं की जो ऑक्सीकरण संख्या होता है वो शून्य होता है। अगला क्वेश्चन है कि इलेक्ट्रोलाइटिक सेल क्या बदलता है, चलिए बताइए। तो थर्टी एट का देखा जाए तो सही उत्तर आपका बी हो जाएगा, विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इसमें कहता है दहन है, बताइए। उनतालीस का उत्तर आपका सी हो जाएगा, केवल एक दो तीन, यानी एक रासायनिक अभिक्रिया, उसके बाद ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, तीसरा है ऑक्सीकरण अभिक्रिया। तो इस प्रकार से आंसर आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से किसको लघु आवर्त कहते हैं? इसमें से किसको लघु आवर्त कहा जाता है? तो इनमें से ऑप्शन डी सॉरी ई हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। देखिए पहले आवर्त में दो तत्व, दूसरे एवं तीसरे आवर्त में आठ आठ तत्व होता है और इन सभी लघु आवर्त की संज्ञा दी गई है। चलिए आगे देख लेते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा कैल्शियम का अयस्क है। कैल्शियम का अयस्क देखा जाए तो आपका ऑप्शन ई हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। देखिए फ्लुओ फ्लुओ इस्पात जिप्सम, उसके बाद फास्फोराइट कैल्शियम के अयस्क हैं, एप्सपस साल्ट मैग्नीशियम का एक अयस्क है। ठीक है, अगला है कि सर्प सर्प विषरोधी सुई किसका एक यौगिक तत्व है? तो किसका एक यौगिक तत्व है? तो स्वर्ण यौगिक का हो जाएगा, ए आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, ऑक्सीजन के कितने समस्थानिक हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी तीन। श्वसन के दौरान किसका विघटन नहीं होता है? तो श्वसन के दौरान देखा जाए तो आपका केवल चार हो जाएगा विटामिन का। चौवालीस का आंसर आपका क्या हो जाएगा? सी उत्तर हो जाएगा। केंद्रिका में क्या पाया जाता है? तो केंद्रिका में देखा जाए तो आप सभी लोग का हो जाएगा एक दो तीन चार, यानी एक तीन चार, प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट और माफ़ कीजिएगा आरएनए, देखिए प्रोटीन आरएनए डीएनए हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से आंसर आपका सी हो जाएगा। इनमें से कौन सुमेलित नहीं है? तो कौन सुमेलित नहीं है तो बताइएगा। छियालीस का उत्तर आपका इनमें से कोई भी नहीं या फिर एक से अधिक हो जाएगा। ठीक है, चलिए देख लेते हैं आगे क्वेश्चन क्या कहता है। अमाशय में कौन नहीं पचता है? तो अमाशय में देखा जाए तो आपका भी उत्तर यही होगा, इनमें से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। अमाशय में कार्बोहाइड्रेट एवं विटामिन का पाचन नहीं होता है, कार्बोहाइड्रेट एवं विटामिन का, यानी एक से अधिक हो जाएगा, एक से अधिक नहीं होगा। ठीक है, अगला है कि वयस्क मानव में मेरुदंड में कुल कितनी अस्थियां होती हैं? तो बताइए, आंसर आपका 26 हो जाएगा, आंसर आपका ए उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हीमोग्लोबिन क्या है? सभी को पता है हीमोग्लोबिन एक प्रकार का देखा जाए तो जटिल प्रोटीन है, आंसर आपका यहाँ पे डी उत्तर हो जाएगा। अगला है प्रोटीन संश्लेषण का सही क्रम कौन सा है? तो इसका उत्तर हो जाएगा option B, DNA, RNA, amino acid और प्रोटीन। देखिए आपका यहाँ पे 150 क्वेश्चन हर सेट में है, तो डेली आपका 50-50 क्वेश्चन चला जाएगा, क्योंकि मिनी सेट रहेगा तो आ, देखा जाए तो आपको नॉर्मल रहेगा। पचास, एक सौ पचास क्वेश्चन थोड़ा सा बोरिंग साइड हो जाता है। आप अच्छे से लगाइए, डेली आपको सेट मिलेगा। रिवीजन पे ज़्यादा ज़्यादा करते रहिए, जितना रिवीजन हो पाए उतना रिवीजन करिए। तो चलिए मिलते हैं एक नए प्रैक्टिस सेट में।